हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो से स्टार्ट करते हैं चैप्टर 9 height and distance. काफी छोटा और काफी सिंपल चैप्टर है, ठीक है। कोई इसमें बहुत ज्यादा कुछ भी फॉर्मूला ना तो कोई फॉर्मूला यूज हो रहा है, ठीक है, ना ही कोई बहुत ज्यादा कंसेप्ट है इसमें, ठीक है। एक मेथड बताऊंगा, एक कंसेप्ट बताऊंगा जिससे सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, पहले कंसेप्ट समझते हैं और ये समझते हैं कि इस चैप्टर में हमें कितने डिफरेंट वैरायटीज के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिसको कि सारे डिफरेंट वैरायटीज के क्वेश्चन को हम लोग एक ही मेथड से सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो और उसके बाद NCERT बुक के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर आरएस, फिर एनसी, फिर उसके बाद NCERT, फिर एग्जाम्पलर, फिर आरएस, फिर आरडी, ठीक है। तो देखो कंसेप्ट समझो। सबसे पहले तो यार ये दो चीज, दो बेसिक चीज समझो कि angle of angle of elevation किसको बोलते हैं और एंगल ऑफ डिप्रेशन किसको बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> देखो मान लो ये ग्राउंड हो गया, ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग समझो, टावर समझो, कुछ भी समझ लो, और ग्राउंड पे एक पॉइंट है यार। इस पॉइंट से अगर हम लोग बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो मतलब गर्दन को जो ऊपर करना पड़ रहा है, तो ये जो एंगल बन रहा है इसको बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है। ये जो एंगल बना ये हो गया एंगल ऑफ एलिवेशन। और अगर मान लो हम बिल्डिंग के टॉप में है, ठीक है, बिल्डिंग या टावर के टॉप में खड़े हैं, वहां से नीचे मान लो ग्राउंड पे कोई पर्सन है या उस कोई कार है, ठीक है, चाहे कोई कोई भी ऑब्जेक्ट है, अगर हम उस ऊपर वाली पोजीशन से नीचे कोई किसी भी पोजीशन को, कोई ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो आंख को हमें नीचे करना पड़ेगा, गर्दन को नीचे करना पड़ेगा, ठीक है। कितना नीचे करना पड़ेगा, तो ये बाय डिफॉल्ट ये हो गया स्ट्रेट आईसाइट, ठीक है। आंख को कितना नीचे करना पड़ा, ठीक है, तो ये जो एंगल बना ये हो गया एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन को एंगल ऑफ एलिवेशन में कन्वर्ट कर लेते हैं। मान लो ये एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा है, या बिल्डिंग के टॉप है और यहाँ पे ग्राउंड पे कार है, हमें इस कार को देखने के लिए गर्दन को 60 डिग्री नीचे करना पड़ा, ठीक है, स्ट्रेट से ये 60 डिग्री नीचे करना पड़ा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी 60 डिग्री हो जाएगा। इसका मतलब अगर यहाँ से इस पॉइंट से बिल्डिंग के टॉप को देखना है तो गर्दन को कितना ऊपर करना पड़ेगा, 60 डिग्री, और इस पॉइंट से इस ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं तो गर्दन को कितना नीचे करना पड़ा, 60 डिग्री। तो एंगल ऑफ एलिवेशन और एंगल ऑफ डिप्रेशन हमेशा बराबर होगा, ठीक है। तो इतना ही, इसमें ज़्यादा कुछ समझाने वाली बात है नहीं। <clears throat> अब देखते हैं टाइप्स ऑफ क्वेश्चन कि हमें इस चैप्टर में कितने डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। टाइप वन, और एक ही क्वेश्चन को यार बोलने का बहुत अलग अलग तरीका भी हो सकता है। टाइप वन क्या है, मान ले तो मान लेते हैं एक बिल्डिंग है, ठीक है, ये हो गया बिल्डिंग, और ग्राउंड पे एक पॉइंट है, और इस पॉइंट से अगर हम बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो एंगल बन रहा है 60 डिग्री का, ठीक है, गर्दन को ज़्यादा ऊपर करना पड़ रहा है, ठीक है। तो क्या बोलते हैं कि भाई यहाँ से थोड़ा सा पीछे चलो, दूसरे पॉइंट पे चले जाते हैं, ये पॉइंट ए हो गया, इस पॉइंट बी पे चले गए, यहाँ से हम 20 मीटर पीछे चले गए, और अब इस पॉइंट से हम अगेन इस बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं, तो अब जो एंगल बन रहा है अब 30 डिग्री का एंगल बना बन रहा है, मतलब हमें सिर्फ गर्दन को 30 डिग्री ऊपर करना पड़ रहा है, ठीक है। तो बताओ इस बिल्डिंग का हाइट क्या होगा, find height. ये हो गया पहला क्वेश्चन और सबसे कॉमन टाइप। और बहुत सारे क्वेश्चन को पढ़ के जब रीड करके फिगर में कन्वर्ट करोगे तो ऐसा फिगर बनेगा, ठीक है। और इसको बोलने का बहुत तरीका हो सकता है कि मान लो ऐसे भी बोल सकते हैं कि बिल्डिंग था और हम लोग यहाँ से देख रहे थे, इस पॉइंट से देख रहे थे तो थर्टी डिग्री का एंगल बन रहा था, ठीक है, ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था, तो हम थोड़ा सा आगे चले गए, बीस मीटर आगे चले गए। अब वहां से देख रहे हैं तो अब क्या हो रहा है, <clears throat> बिल्डिंग के टॉप को देखने के लिए हमें सिक्सटी डिग्री गर्दन को ऊपर करनी पड़ रही है, एंगल ऑफ एलिवेशन सिक्सटी डिग्री का बन रहा है, ठीक है। Find the height of the tower, चाहे बिल्डिंग जो भी है, और ये वाला डिस्टेंस भी फाइंड करो, ठीक है। एक बात नोट करना, कोई सा भी क्वेश्चन, अभी मैं आगे भी बता रहा हूँ, कोई सा भी क्वेश्चन पढ़ के जब उसको फिगर में कन्वर्ट करोगे, हर क्वेश्चन का जो फिगर बनेगा उसमें दो ट्रायंगल तुम्हें दिखाई देगा। देखो कोई बच्चा बोलेगा हाँ तीन दिख रहा है मेरे को, एक ये वाला, एक दो और एक ये तीसरा, तीन नहीं, हमें सिर्फ दो दिख रहा है, ठीक है, तीसरा नहीं दिख रहा है, ये वाला नहीं दिख रहा है, <clears throat> एक ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है, और एक ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है, ठीक है। इसको तो भूल जाओ ना, ट्रायंगल मेन ट्रायंगल क्या है, इस पॉइंट से ना, इस पॉइंट से बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो ये एक ट्रायंगल बन रहा है, यहाँ पे बिल्डिंग है, और इस पॉइंट से बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो ये ट्रायंगल बन रहा है। ये तो कहीं आया ही नहीं ना पिक्चर में, ठीक है, बस यहाँ पे फिगर में बन रहा है, लेकिन ऐसे इसका कोई रोल नहीं है। तो हर क्वेश्चन में दो ट्रायंगल बनेगा और दो ट्रायंगल में टोटल पांच चीज होगी, तीन इंफॉर्मेशन दे रखा होगा। देखो यहाँ पे एक थर्टी डिग्री, एक सिक्सटी डिग्री और एक ये वाला लेंथ ट्वेंटी मीटर दे रखा है, तीन इंफॉर्मेशन गिवन है और ये दो इंफॉर्मेशन हमें फाइंड करना होगा। हर क्वेश्चन में लगभग यही काम करना है, ठीक है। अब देखो दूसरा टाइप क्या हो सकता है, टाइप टू। तो कैसे सॉल्व करते हैं, चलो इसको भी बता ही देते हैं, एक क्वेश्चन को बता देते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, देखो दो ट्रायंगल बन रहा है, इसको नंबरिंग कर दिए पी क्यू, यहाँ पे ए और यहाँ पे बी। हम क्या करेंगे, in triangle P A Q और यहाँ पे in triangle P B Q, triangle P B Q, देखना कितना ईजी होगा, ठीक है। और कोई फॉर्मूला भी इसमें ऐसा कोई फॉर्मूला वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं हो रहा, सिर्फ हम लोग इस टेन थीटा का यूज़ करेंगे। ट्रायंगल पी ए क्यू के अंदर देखो tan sixty degree, tan theta क्या होता है, परपेंडिकुलर बाई बेस, ठीक है। तो टेन सिक्सटी डिग्री इस ट्रायंगल के अंदर हम लोग टेन सिक्सटी डिग्री यूज़ कर रहे हैं। Tan sixty degree is equal to P Q by A Q. तुम बोलोगे टेन थीटा ही क्यों यूज़ किया, भाई टेन थीटा यूज़ इसलिए यूज़ किया, इस वाले ट्रायंगल में बेस और परपेंडिकुलर इन्वॉल्व है, इस हाइपोटेनस का यहाँ पे कोई रोल नहीं है, हमें ये हाइपोटेनस फाइंड नहीं करना है, ठीक है। और इसको हम एज्यूम कर लेते हैं एच और इसको एज्यूम कर लेते हैं एक्स, है ना। तो देखो टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू हमें पता है रूट थ्री, पी क्यू ये हो गया एच और ए क्यू क्या हो गया एक्स, ठीक है। और इस ट्रायंगल में देखो ट्रायंगल पी बी क्यू के अंदर देखो tan thirty degree is equal to P Q by B Q, ठीक है। टेन थर्टी डिग्री हो गया one by root three, P Q हो गया एच और बी क्यू क्या हो गया twenty plus x, twenty plus x, ठीक है। अब क्या करेंगे देखो, अब सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, जो भी क्वेश्चन पढ़ के तुम फिगर बनाओगे, फिगर में दो ट्रायंगल दिखेगा, जब इस तरीके से दोनों ट्रायंगल में तुम्हें टेन थीटा अप्लाई करना है, ठीक है, <clears throat> दोनों ट्रायंगल में टेन थीटा अप्लाई करोगे, उसके बाद क्या होगा ना, दोनों ट्रायंगल में जो लाइन कॉमन दिखाई दे रही है उसकी वैल्यू निकाल लो। इस वाले ट्रायंगल के अंदर भी ये वाली लाइन दिख रही है और इस वाले ट्रायंगल के अंदर भी ये वाली लाइन है, ठीक है। तो इस वाले लाइन का वैल्यू दोनों ट्रायंगल से फाइंड कर लो। इस वाले लाइन को हमने क्या बोल रखा है, एच, यानी यहाँ से भी एच का वैल्यू फाइंड कर लो और यहाँ से भी एच का वैल्यू फाइंड कर लो और दोनों को इक्वेट कर दो। फाइंड करने को हम यहाँ से भी एक्स का भी फाइंड कर सकते थे और एक्स का वैसे भी इक्वेट कर सकते थे, बन जाएगा, लेकिन हमें दिमाग नहीं लगाना, हम सिंपल एक मेथड फॉलो करेंगे, <clears throat> figure बनाएंगे, जो लाइन कॉमन होगी दोनों ट्रायंगल में से हम उस कॉमन लाइन का वैल्यू निकाल लेंगे और इक्वेट कर देंगे बस। <clears throat> यहाँ पे हो गया h is equal to root three x और यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई होकर ऊपर चला जाएगा तो h is equal to twenty plus x by root three आ गया। हमें एच का वैल्यू यहाँ भी मिल गया और एच का वैल्यू यहाँ भी मिल गया, दोनों को इक्वेट कर दो फ्रॉम वन एंड टू, तो root three x is equal to क्या हो जाएगा twenty plus x by root three, cross multiply किया तो ये बन गया three x is equal to twenty plus x, twenty plus x, ये एक्स उधर जाके माइनस हो जाएगा, two x is equal to twenty और एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया टेन, एक्स का वैल्यू मिल गया, तो ये वाला लेंथ हमें पता चल गया। और पी क्यू हाइट क्या हो जाएगा, ये एच का वैल्यू क्या आया है, एच का वैल्यू क्या हो जाएगा, h is equal to root three x, ये हो जाएगा one point seven three two into ten, तो ये हो जाएगा seventeen point thirty two metre और ये हो गया टेन मीटर। इतना सिंपल है, देख रहे हो। <clears throat> तो ये हो गया टाइप वन, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है और इसको मतलब बोलने का बहुत अलग अलग तरीका भी हो सकता है। अभी आगे क्वेश्चन बुक में हम लोग सॉल्व करेंगे, वहाँ पे आएगा सन्स ऑल्टीट्यूड करके दे रखा होगा, वहाँ पे इसको एक्सप्लेन करेंगे, फिगर ऐसा ही बनेगा, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है, <clears throat> दूसरा ऐसा हो सकता है, ठीक है, अभी मैं बस टाइप बता देता हूँ, अभी सॉल्व नहीं करेंगे, एक सब एक सॉल्व करके बता दिया, बाकी सारा ऐसे ही सॉल्व होगा। टाइप टू क्या हो सकता है, ये ऐसा दे रखा होगा कि एक बिल्डिंग है, ये ग्राउंड हो गया, बिल्डिंग के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, ठीक है, बिल्डिंग के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, ठीक है। अब हम लोग ग्राउंड पे इस पॉइंट है, इस पॉइंट से अगर हम लोग बिल्डिंग के टॉप को देखते हैं तो थर्टी डिग्री का एंगल बनता है। इस पॉइंट से अगर हम लोग झंडे के टॉप को देखते हैं तो सिक्सटी डिग्री का एंगल बनता है, और जो झंडा है उसका हाइट दे रखा है ट्वेंटी मीटर, इस बिल्डिंग का हाइट फाइंड करो, ठीक है। ऐसी क्वेश्चन को बोलने का बहुत तरीका हो सकता है। <clears throat> एक टावर है, एक टावर के ऊपर दूसरा टावर लगा हुआ है, ठीक है। इस पॉइंट से हम लोग देख रहे हैं तो टावर के टॉप को देख रहे हैं तो सिक्सटी डिग्री का एंगल बन रहा है। इस पॉइंट से इस बिल्डिंग इस इस वाले टावर के टॉप को देख रहे हैं तो थर्टी डिग्री का एंगल बन रहा है। बताओ इस वाले टावर का क्या हाइट होगा, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं इस क्वेश्चन को। <clears throat> अब तुम देखो नोट करो, ये जो फिगर वन बना था और फिगर टू दोनों सेम है, बस ये फिगर टू जमीन पर ऐसे लेटा हुआ था, ये फिगर टू ऐसे खड़ा हो गया। अगर हम इसको भी ऐसे घुमा दे देखो इस फिगर को, तो दोनों सेम फिगर हो गया ना, ठीक है। तो एक इस टाइप का फिगर बन जाएगा, ठीक है। <clears throat> या इसी को इसी को ऐसे भी बोल सकते हैं, इसी फिगर को एंगल ऑफ डिप्रेशन के टर्म्स में कैसे दे दिया जा सकता था, ठीक है, कि ये एक बिल्डिंग है और ये एक बिल्डिंग के ऊपर दूसरी बिल्डिंग है, ठीक है, ये ए बी सी, ये हो गया फर्स्ट फ्लोर, ये हो गया सेकंड फ्लोर, ये हो गया ग्राउंड, ठीक है। यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी मान लो कार है, पर्सन है, कोई भी है, ठीक है। हम लोग फर्स्ट फ्लोर में कोई खिड़की है, वहां से इस पर्सन को देख रहे हैं नीचे की तरफ झुक के, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा है कि एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है थर्टी डिग्री का, ठीक है, मतलब थर्टी डिग्री आंख को नीचे करना पड़ रहा है। और अगर इस पॉइंट से हम लोग अगेन इस कार को देखते हैं तो जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा है वो सिक्सटी डिग्री का दे रखा है, ठीक है। और ये सेकंड फ्लोर का हाइट दे रखा होगा या फर्स्ट फ्लोर का हाइट दे सकता है, या ये वाला डिस्टेंस हो सकता है, ये वाला डिस्टेंस दे रखा है थर्टी मीटर। बताओ फर्स्ट फ्लोर का हाइट क्या है और इसका हाइट क्या है, इस तरीके से बताओ। मतलब कोई भी क्वेश्चन पढ़ोगे तुम्हें दो ट्रायंगल दिखाई देगा, यहाँ भी दो ट्रायंगल दिख रहा है, एक ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है और एक ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है। दोनों ट्रायंगल में ये वाली लाइन कॉमन है। देखो हम दोनों ट्रायंगल में इसको नाम दे ए बी सी, इसको दे दो D, in triangle B C D और ट्रायंगल ए सी डी, दोनों ट्रायंगल में टेन थीटा लगाएंगे तो ये थर्टी डिग्री है, तो यहाँ पे <clears throat> ये क्या हो जाएगा थर्टी डिग्री, और ये वाला एंगल क्या हो जाएगा sixty degree. Alternate angle use करके जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा होगा उसको हम लोग एंगल ऑफ एलिवेशन में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। ये थर्टी था तो ये थर्टी हो गया, और इस ट्रायंगल में ये सिक्सटी था तो ये सिक्सटी बन गया, ठीक है। तो अब हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे तो इन ट्रायंगल एक बार लेंगे B C D, in triangle B C D, और एक बार in triangle A C D, triangle A C D, ठीक है। ट्रायंगल बी सी डी के अंदर भी टेन थीटा लगाएंगे, tan thirty degree is equal to क्या हो जाएगा B C by D C, और इस ट्रायंगल के अंदर ए सी डी के अंदर भी टेन सिक्सटी लगाएंगे, tan sixty is equal to क्या हो जाएगा A C by D C, A C by D C. देखो डी सी दोनों ट्रायंगल में कॉमन आ रहा है, दोनों ट्रायंगल से हम डी सी का वैल्यू निकाल के इक्वेट कर देंगे, लेकिन यहाँ पे डी सी का वैल्यू दे रखा है तो डी सी का वैल्यू पुट करेंगे तो बी सी का वैल्यू डायरेक्ट हमें मिल जाएगा, कुछ इक्वेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे देखो टेन थर्टी हो गया one by root three, B C का वैल्यू नहीं पता, डी सी का वैल्यू दे रखा है डायरेक्ट थर्टी, तो हमें कुछ इक्वेट ही नहीं करना पड़ा, डायरेक्ट ही वैल्यू मिल गया, थर्टी ऊपर चला जाएगा, B C is equal to thirty by root three, और यहाँ पे root three is equal to A C by D C, thirty दे रखा है, तो A C is equal to thirty root three, ठीक है। और फिर ए सी में से बी सी को माइनस कर देंगे तो ए बी का वैल्यू मिल जाएगा। और देखो और कैसा क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। अभी तो यार सिर्फ ये इंट्रो है, अभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वहां पे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, ये एक छोटा सा ओवरव्यू दे दे रहा हूं कि कैसा कैसा क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। एक ये हो गया, इसके बाद एक ऐसा हो सकता है।
टाइप थ्री क्या हो सकता है, ठीक है, टाइप थ्री क्या हो सकता है, मान लो ऐसा हो सकता है कि एक बड़ी बिल्डिंग है और एक छोटी बिल्डिंग है, ठीक है, और बड़ी बिल्डिंग के टॉप से छोटी बिल्डिंग के टॉप को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है <coughs> थर्टी डिग्री का, ठीक है। बड़ी बिल्डिंग के टॉप से छोटी बिल्डिंग के बॉटम को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है सिक्सटी डिग्री का। मतलब ऊपर से इस जगह पे खड़े होके यहाँ पे देख रहे हैं तो गर्दन को कितना झुकाना पड़ रहा है, थर्टी डिग्री झुकाना पड़ रहा है। और यहाँ पे खड़े होके इस पॉइंट को देख रहे हैं तो गर्दन को कितना झुकाना पड़ रहा है, सिक्सटी डिग्री झुकाना पड़ रहा है। और इस वाले बिल्डिंग की मान लो हाइट दे रखी है ट्वेंटी मीटर, बताओ इस वाले बिल्डिंग की हाइट क्या होगी। तो यहाँ पे बोलोगे दो ट्रायंगल कहाँ दिख रहा है, देखो इसको जोड़ दो, एक ये वाला ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, ठीक है, और एक ये वाला ट्रायंगल हमें दिखाई दे रहा है। जो एंगल ऑफ डिप्रेशन दे रखा है उसको एलिवेशन में कन्वर्ट कर लो, ये थर्टी डिग्री है तो यहाँ पे ये वाला भी थर्टी डिग्री हो जाएगा, ये सिक्सटी डिग्री है तो ये वाला एंगल सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अब तुम देखो एक ये वाला ट्रायंगल बन गया और एक ये वाला ट्रायंगल, नंबरिंग कर देते हैं A B C D E, ठीक है। देखो triangle in triangle A B E और in triangle A C D, दो ट्रायंगल में हमने कर दिया, दोनों में टेन थीटा लगा दो। यहाँ पे tan thirty, tan thirty degree लगेगा, tan thirty is equal to क्या हो जाएगा, A B by B E. B E देखो ये वाला जो लाइन बी ई है वो दोनों ट्रायंगल में कॉमन है, कॉमन नहीं इक्वल है। देखो बी ई इस वाले ट्रायंगल में जो बी ई का लेंथ है और इस वाले ट्रायंगल में जो सी डी का लेंथ है दोनों इक्वल है। तो दोनों में हम क्या करेंगे, इस वाले ट्रायंगल से बी ई का वैल्यू मिलेगा, इस वाले ट्रायंगल से सी डी का वैल्यू मिलेगा, मतलब इस वाले ट्रायंगल से सी डी का वैल्यू निकलेगा, दोनों को इक्वेट कर देंगे। इसको भी एक्स बोल दिया, इसको भी एक्स बोल दिया, क्योंकि दोनों का वैल्यू तो क्या होगा आपस में बराबर होगा। In triangle A B E, triangle A B E के अंदर tan thirty degree is equal to क्या हो जाएगा, <clears throat> ए बी ई के अंदर टेन थर्टी हो गया A B upon A B upon B E, ठीक है। तो टेन थर्टी क्या हो गया one upon root three, A B क्या हो गया नहीं पता, और बी ई क्या हो गया एक्स, तो एक्स का वैल्यू हो गया ए बी रूट थ्री, ठीक है। और ट्रायंगल, इस ट्रायंगल के अंदर <clears throat> ए सी डी के अंदर tan sixty degree, tan sixty degree क्या हो गया ए सी अपॉन सी डी, तो टेन सिक्सटी डिग्री हो गया root three A C upon C D हमें पता है एक्स, सी डी को बोल रखा है एक्स, यहाँ से हो गया x is equal to A C upon root three, दोनों को इक्वेट कर दो, ठीक है। एक्स का वैल्यू यहाँ भी मिल गया, एक्स का वैल्यू यहाँ भी मिल गया। अच्छा ये ट्वेंटी मीटर दे रखा है तो यहाँ से ये वाला लेंथ ये भी तो ट्वेंटी मीटर हो जाएगा, और इसको हमने बोल दिया मान लो ए बी को हम बोल देते हैं एच, ठीक है। तो अब देखो क्या हो जाएगा, <clears throat> ए बी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, ए बी को हमने बोल दिया, नंबरिंग दे देंगे कुछ ना कुछ, जो भी मिसिंग फिगर होगा ना, जो भी मिसिंग, जो भी मिसिंग होगा जो हमें फाइंड करना है उसको एच एक्स, जो अगर हाइट के टर्म्स में अगर कुछ मिसिंग होगा तो उसको लेटर एच से डिनोट कर देंगे, और बेस में कुछ मिसिंग होगा तो उसको लेटर वाई एक्स से, बेस में कुछ मिसिंग होगा तो लेटर एक्स या वाई से डिनोट कर देंगे। तो यहाँ पे ए बी के प्लेस पे लिख देते हैं H, x is equal to H root three, और यहाँ पे x is equal to A C के प्लेस पे क्या लिख सकते हैं, देखो ए सी क्या है twenty plus H, A C के प्लेस पे लिख सकते हैं ट्वेंटी प्लस एच।
Twenty plus h by root three. तो एक्स का वैल्यू इक्वेट कर दो, यहाँ भी एक्स का वैल्यू आ गया, यहाँ भी एक्स का वैल्यू आ गया, तो h root three is equal to twenty plus h by root three. Solve करोगे तो यहाँ से एच का वैल्यू मिल जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई क्या हो गया, three h is equal to twenty plus h, h उधर जाके माइनस हो गया, two h is equal to twenty और h is equal to ten. H का वैल्यू पुट करोगे एक्स का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी टाइप का यार ये हो गया हमारा टाइप थ्री। और एक देख लो यार टाइप फोर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टाइप फोर, टाइप फोर में क्या हो सकता है कि एक दे रखा हो कि एक लेक है, ठीक है, लेक के ऊपर एक पॉइंट है, ठीक है, और यहाँ पे एक क्लाउड है, लेक के ऊपर एक क्लाउड है <clears throat> और इस पॉइंट से मान लो लेक के दस मीटर ऊपर एक पॉइंट दे रखा है, ठीक है। लेक के बोलो कि हवा में एक पॉइंट कहाँ से आएगा, तो ऑब्वियसली हवा में नहीं आएगा, इस लेक के ऊपर एक जहाज होगी, जहाज का जो डेक होगा वो वाटर के लेवल से दस मीटर की ऊंचाई पे होगा। ऐसा सपोज कर लो कि कोई जहाज है, जहाज पे पर्सन खड़ा है, ठीक है, <clears throat> तो वो पॉइंट क्या हो गया, वाटर लेवल से दस मीटर की ऊंचाई पे हो गया। वहां से अगर हम क्लाउड को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन गर्दन को ऊपर करना पड़ रहा है, ये दे रखा है थर्टी डिग्री, ठीक है, और ये क्लाउड है तो वाटर में इसका रिफ्लेक्शन, मान लो इस क्लाउड की परछाई यहाँ पे बन रही होगी, इसका रिफ्लेक्शन बोल रहा है इसी पॉइंट से अगर हम क्लाउड के रिफ्लेक्शन को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ डिप्रेशन, रिफ्लेक्शन देखने के नीचे करना पड़ेगा गर्दन, क्योंकि हम हाइट पे खड़े हैं, इसकी परछाई नीचे पानी में बन रही होगी, गर्दन को नीचे करना पड़ेगा। ये दे रखा है कि एंगल ऑफ डिप्रेशन सिक्सटी डिग्री का है, बताओ क्लाउड का हाइट क्या होगा। हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, कुछ ऐसा फिगर बन रहा होगा, हमें क्लाउड का हाइट फाइंड करना होगा यहाँ से यहाँ तक। <clears throat> तो एक ऐसा क्वेश्चन हो सकता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी आगे आएगा तो डील करेंगे, वहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो को बस इतना ही, एक छोटा सा इंट्रो टाइप का वीडियो था कि कैसा कैसा क्वेश्चन, मतलब फिगर को रीड करेंगे तो रीड करने के बाद कैसा कैसा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। यहाँ तो मैंने डायरेक्ट तुम्हें क्वेश्चन बना के दिखाया कि ऐसा ऐसा हो सकता है, एक बिल्डिंग दे रखी होगी, एक बिल्डिंग बीस मीटर की, एक दूसरी बिल्डिंग है, और इस बिल्डिंग के टॉप से इस बिल्डिंग को देख रहे होगे तो एंगल ऑफ डिप्रेशन, मतलब इस तरीके से मैंने बोल के बताया, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन में लैंग्वेज में लिखा हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो से, ये तो एक इंट्रो वीडियो हो गया था, मतलब यही करना है, मतलब तुम्हें समझ में आया, क्वेश्चन रीड करोगे, उसका फिगर ड्रॉ करोगे, दो ट्रायंगल बनेगा, और कैलकुलेशन वाला पार्ट बस इतना ही है, हर क्वेश्चन में इतना ही कैलकुलेशन करना, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो को ब्रेक करते हैं, नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करते हैं यार NCERT बुक के क्वेश्चन से। ईजी हो तो मतलब सारे क्वेश्चन ईजी हैं, लाइन बाय लाइन हम लोग सारा सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलो बाय बाय। और इसके बाद एग्जाम्पलर और इसके बाद आर एस आर डी, ठीक है। चलो वीडियो अच्छा लगा यार तो कमेंट करके जरूर से बताना। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना, और बाकी चैप्टर्स के भी जाके वीडियो को जरूर से चेक करना, सारा ऑर्गेनाइज किया हुआ है, होम पेज पे ही class ten maths term two करके तुम्हें लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। चलो।